नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज अपन बात करने वाले हैं asthalin syrup के बारे में। asthalin syrup को सिप्ला कंपनी बनाती है, जिसकी जो प्राइस है वो है सत्रह रुपये बानवे पैसे पर पैक। ये हंड्रेड एम एल के प्लास्टिक बेस के पैकिंग होते हैं, जिसमें जो कंटेंट्स हैं वो है salbutamol सल्फेट दो एम जी। इसका यूज आप स्पेशल डॉक्टर सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये सायरप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। asthalin syrup एक एंटी अस्थमेटिक दवा है। इसे Copd यानी chronic obstructive pulmonary disease, asthma के लक्षण और लंग्स में ब्लॉकेज के कारण होने वाली समस्याओं में राहत पाने के लिए किया जाता है। साथ ही ये खांसी, ब्रोंकोस्पास्म, घरघराहट की आवाजें आना, सांस लेने में परेशानी होने पर भी ये काफी अच्छी हैं, काफी इफेक्टिव हैं। अस्थमा एक ऐसी कंडीशन है जिसमें क्या होता है कि आपकी जो एयरवेज हैं वो सिकुड़ जाती है या फिर उनमें सूजन आ जाती है, जिस कारण सांस लेने में प्रॉब्लम्स होने के साथ साथ दूसरी नॉर्मल एक्टिविटी भी आपकी प्रभावित हो सकती है। और Copd फेफड़ों की एक गंभीर गंभीर बीमारी है, जिसमें क्या होता है कि आपके फेफड़े सूज जाते हैं और हवा का जो अंदर और बाहर का फ्लो है वो कम हो जाता है। इस कारण आपको खांसी चलना, घरघराहट रहना और सांस लेने में प्रॉब्लम्स होना जैसी आपकी समस्या आपको हो सकती है। ये सिरप एक ब्रोंकोडायलेटर है जो एयरवेज की मसल्स को रिलैक्स कर उन्हें चौड़ा कर देती है, जिससे कि आपको सांस लेने में आसानी हो जाती है। यह आपकी छाती की जकड़न को कम कर देते हैं। बात करें दमा की, तो इसमें क्या होता है कि इसमें मरीज की मतलब ऐसी कंडीशन होती है कि उसको सांस लेने में काफी प्रॉब्लम्स रहती हैं, वो गहरी और लंबी लंबी सांसें लेता है और इस वजह से मरीज को घबराहट तक आपको मतलब नजर आ सकती है। बढ़ते पोल्यूशन के कारण या धूल मिट्टी या धुएं या फिर किसी भी वजह की अगर आपको एलर्जी है तो उस वजह से, या फिर आपके परिवार में अगर पहले किसी को अस्थमेटिक समस्या रही है तो भी आपको ये समस्या वंशानुगत हो सकती है। अगर आप ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं तो इसकी वजह से भी आपको खांसी चलना, फेफड़ों की समस्या होना या फिर सांस फूलने जैसी समस्या आपको हो सकती है। कई बार बच्चों को भी बहुत ही कम एज में अस्थमा की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जिस वजह से बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो इसी सभी प्रॉब्लम्स में ये काफ़ी इफेक्टिव सायरप है, काफ़ी असरदार है। इस टाइम आप ध्यान रखें कि आप धूल धुएं और स्मोकिंग से बचें। कई बार इन सब की वजह से आपको बलगम भी आना स्टार्ट हो जाता है, जिस वजह से आपकी जो एयरवेज हैं उनमें हवा का फ्लो आसानी से नहीं हो पाता है और आपको सांस की प्रॉब्लम्स होने लग जाती हैं। तो ऐसे में भी ये सायरप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी इफेक्टिव हैं। बात करें इसके सावधानियों के बारे में, तो अगर आपको लीवर या किडनी डिसीज है या फिर कोई भी सीवियर डिसीज है, साथ ही आप प्रेग्नेंट लेडी या ब्रेस्ट मदर हैं, तो ऐसे में भी इसका यूज करने से पहले आपकी जो भी कंडीशंस हैं वो डॉक्टर्स को आप जरूर बताओ। बात करते हैं इसके डोज के बारे में, तो अगर बच्चों में से यूज किया जा रहा है तो बच्चों में से ढाई से पाँच एम एल सुबह शाम, और अडल्ट यानी बड़ों में अगर इसे यूज किया जा रहा है तो इसे पाँच से दस एम एल आपको सुबह शाम लेने की कहा जाता है। अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस के अनुसार इसका अलग अलग डोज हो सकता है, जो कि एक्सपर्ट डॉक्टर डिसाइड करते हैं।
जानते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में, तो जो कॉमन साइड इफेक्ट नजर आ सकते हैं उसमें है आपकी दिल की धड़कन बढ़ जाना, मसल्स में क्रैम्प होना, सर दर्द होना और आपको नोजिया या वोमिटिंग की समस्या हो सकती है। ये साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए होते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा कोई भी अदर कंडीशन क्रिएट होती है या फिर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करके तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.